और दोस्तों कैसे हो यार सारे, मैं आप सभी को वेलकम करता हूँ आप सभी के favourite YouTube channel JR college में, जो कि एक पार्ट है दोस्तों यूट्यूब चैनल JR Tutorials का। मेरा नाम है दोस्तों गौरव मुंद्रा और मैं जो भी इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के कॉमर्स के बच्चे हैं मैं वो सभी को पढ़ाता हूँ। और दोस्तों मैं जो सब्जेक्ट्स पढ़ाता हूँ वो है एसपी एंड ओसीएम, ठीक है। और दोस्तों इसी के साथ मैं आज आप सभी के लिए लेके आ चुका हूं ओसीएम का ये लेक्चर। जो भी मेरे प्यारे से ट्वेल्थ के बच्चे हैं, ठीक है, जो इलेवेंथ वालों के सीनियर्स है, आपका जो दोस्त लेक्चर आ चुका है, तो अगर आप इलेवेंथ के हो जाओ दोस्तों अपने ट्वेल्थ के बच्चों को बुलाओ यार, और ट्वेल्थ वाले सारे के सारे जल्दी से यहाँ आ जाओ, क्योंकि दोस्त आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर मैं लेके आ चुका हूं। और दोस्तों आज क्या चल रहा है पहले ये देखते हैं। एक बच्चा कह रहा है सर फॉग चल रहा है, अरे भाई तू यहाँ ध्यान दे ले, क्या चल रहा है? हाँ हाँ बताओ भाई। लेसन नंबर फिफ्थ चल रहा है, ओसीएम भी हम लाइक फिफ्टी परसेंट पोर्शन से ज्यादा कंप्लीट कर दिए हैं। ये जो लेसन है लेक्चर फोर तक जाएगा, उसके बाद अपने दोस्तों five lesson of OCM complete हो जाएंगे, फिर बचेगा सिर्फ और सिर्फ तीन ले, तीन लेसन। तो एक बनता है आपके लिए भी बनता है, ठीक है। चलिए अब इस लेक्चर में बढ़ने से पहले दोस्तों अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं करा है कर दो। अगर आप चाहते हो कि नहीं सर पहले आपको सुनेंगे और कुछ समझ में आया तब लाइक करेंगे तो भी ऐसे भी चलेगा, क्योंकि फिर मुझे पता है तुम लाइक करके ही जाने वाले हो। एक बार चेक कर लेना आप सभी ने सब्सक्राइब कर रखा है कि नहीं, और दोस्तों के साथ शेयर करो, ठीक है दोस्तों। ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी, कोई भी डाउट समस्या आप यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हो, प्यार बांटना है वो यहाँ पे, बाकी कमेंट सेक्शन में तो आपको बांटना ही है, वो तो कहने की बात ही नहीं है। चलो यार अभी क्या चल रहा है, लेक्चर नंबर थर्ड चल रहा है। तो अगर जिसने दोस्तों लेसन नंबर वन का, क्या बोल रहा हूं, lecture number one and lecture number second of lesson number five नहीं देखा है तो प्लीज जाकर देखना, उसके बाद ही ये लेसन पे टच करना मेरे साथ, ठीक है दोस्तों। ये लेसन से ना मैं बता दूं, डिस्टिंग्विश बिटवीन एग्जाम में आता है, डिस्टिंग्विश बिटवीन आता है, फिलिंग द ब्लैंक्स आता है, मैच द फॉलोइंग आता है और आउटसोर्सिंग आता है, ठीक है। डिस्टिंग्विश बिटवीन वो ट्रेडिशनल बिजनेस वर्सेस वो, हाँ वो वाला बिजनेस, बस वो आता है, कॉमर्स और ई बिजनेस वगैरह उसमें भी आता है, और बीपीओ एंड केपीओ आउटसोर्सिंग का एक पार्ट है। उस ये तीनों में से कोई एक डिस्टिंग्विश बिटवीन 300%, 1000% एग्जाम में अपने को, अपने को देखने को मिलेगा। और दोस्तों ये क्वेश्चन ना मेरा हमेशा से फेवरेट रहा है, आप मानोगे नहीं, आपका जो लास्ट ट्वेल्थ बैच था ना, मैंने एग्जाम के दिन लाइव लिया था और मैंने उनको बोला था यार आउटसोर्सिंग करके जाना यार, बट पता है क्या दोस्तों क्या हुआ, आउटसोर्सिंग आया नहीं, लेकिन आउटसोर्सिंग में ना filling the blanks, match the following ये सब आ गया दो मार्क का, तो वो मार्क जस्टिफाई नहीं करता। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और दोस्तों जैसे कि लास्ट एग्जाम में ये दो से एक मार्क के लिए ही आया है, तो इस बार आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन बनता हुआ मैं देख सकता हूं, ठीक है। तो एक बार आउटसोर्सिंग इस चीज का आप लोग दोस्तों स्क्रीनशॉट लीजिए। एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन आता है तो सिर्फ आपको इतना सा इंट्रोडक्शन नहीं लिखना है, इसको थोड़ा सा और एक्सपांड करना है। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आउटसोर्सिंग समझने पे और इसके नोट्स पे जान लगा दो अपनी, ठीक है। एग्जाम में ये आपको फ्रूटफुल हो गया होगा, होगा पक्का होगा, थोड़ा भरोसा रखो बस, ठीक है, चले अभी आउटसोर्सिंग क्या होता है समझने की चलिए अब कोशिश करते हैं। आउटसोर्सिंग पहले लिख देखते हैं इंग्लिश में क्या लिखा है, मैंने एक बार रीड करते हैं। Contracting of business function to a specialized agencies mostly a non core areas. बच्चा कह रहा है नहीं सर ये कैसी बात कर रहा है, ये बिजनेस आप किसी को देने की बात कर रहे हो, कुछ समझ नहीं आ रहा सर। देखो दोस्त, आउटसोर्सिंग का मतलब होता है कोई एक कंपनी अपना कोई एक काम किसी थर्ड पर्सन से करवा रही है। एक कंपनी अपना कोई एक काम किसी थर्ड पर्सन से करवा रही है। बच्चा कह रहा है सर ये कंपनी इतनी बड़ी जब कंपनी है तो इसको किसी और को काम क्यों देना है, खुद का काम खुद करना भाई, तुझे अपना काम किसी और को आउटसोर्स क्यों करना है, किसी और के थ्रू क्यों करवाना है तेरा काम। आउटसोर्सिंग क्यों, इसको आउटसोर्सिंग बोलते हैं। जब एक कंपनी अपना काम, कोई भी काम, कोई भी किसी और व्यक्ति से कराती है जो उस फील्ड में एक्सपर्ट है, उसे ये इस पूरे प्रोसेस को आउटसोर्सिंग बोलते हैं। पर अब अपने दिमाग में एक ख्याल आया, ये कंपनी खुद से क्यों नहीं कर लेती? कंपनी ना यार, तो इतनी बड़ी कंपनी तेरे को खोलना है तो हर सब काम तुझे खुद को करना चाहिए, किसी और पे क्यों डिपेंडेंट है? आपके मन में ख्याल आया होगा। तो दोस्तों आउटसोर्सिंग जो है, आपके मन को ख्याल करने, जो आपके मन में ख्याल आया उसको दूर करने के लिए ये कंसेप्ट आया गया है। आउटसोर्सिंग में क्या होता है दोस्तों, कंपनी जो होती है ना, कंपनी एक पूरा स्ट्रक्चर होता है, कंपनी में बहुत सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं। जैसे दोस्तों एक सेल डिपार्टमेंट हो गया, ठीक है, अकाउंट्स डिपार्टमेंट हो गया, लीगल डिपार्टमेंट हो गया, लॉजिस्टिक डिपार्टमेंट हो गया, ऐसे बहुत सारे डिपार्टमेंट होते हैं। आईटी डिपार्टमेंट हो गया यार, आईटी भी तो है, ठीक है। फिर होता है अपना वो calling service customer care department हो गया, क्या बोलोगे अभी, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट वाले डिपार्टमेंट हो गया। ऐसे कंपनी में बहुत सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं। अब एक कंपनी के लिए ना ये सारी चीजों में एक्सपर्ट होना पॉसिबल नहीं होता है, तो कंपनी क्या करती है, एक पर्टिकुलर डिपार्टमेंट, लाइक एक पर्टिकुलर डिपार्टमेंट कैसा, कोई कंपनी जो है ना एक लीगल टीम को हायर कर लेती है। अगर कोई कंपनी का कोई लीगल काम हो जाता है, कभी उन पे कोई केस हो जाता है, उनको किधर केस लड़ना होता है या फिर उनको कोई कंप्लायंसेस फॉलो करनी होती है, तो ये लोग क्या करते हैं ना, किसी और थर्ड पर्सन के पास जाते हैं और उनको बोलते हैं कि कभी हमें कंपनी को कुछ लीगल चीज की जरूरत पड़ेगी तो हम सिर्फ आपके पास आएंगे, आप ही हमें सर्विस दोगे, क्या आपकी सर्विस आप हमें आउटसोर्स करोगे? ये इस पूरे प्रोसेस को आउटसोर्सिंग कहते हैं। अब ये सेम चीज मैं एक बार वापस एग्जांपल पे बताऊंगा, मुझे बता, पता है बच्चे शायद नहीं समझे हो क्योंकि नया टॉपिक है, एकदम नया सा है, और लाइक शायद कुछ बच्चे होंगे जिन्होंने पहली बार सुना है ऐसा कुछ, तो करते हैं। और दोस्तों JR College का एग्जाम्पल लेंगे हम। JR College अपना जो चैनल है प्यारा सा JR Tutorials का, आप मैं आपको कनेक्ट करते जाऊंगा, आपको बिल्कुल समझ आएगा, बस पूरा फोकस यहाँ पे बना के रखिएगा। दोस्तों ये क्या है, JR Tutorials, ये एक दोस्तों कंपनी है।
ये कंपनी पता है क्या, इस कंपनी का काम पता है क्या दोस्तों? इनका काम है यहाँ पे दोस्तों एग्जाम्पल पे फोकस, आउटसोर्सिंग क्या है समझ आ जाएगा। ये कंपनी में दोस्तों बहुत सारे लोग हैं और इस कंपनी का मेन काम है टीचिंग सर्विस प्रोवाइड करना। ये टीचिंग की सर्विस एजुकेशन सेक्टर में ये कंपनी वर्क करती है। कंपनी किसमें काम करती है? एजुकेशन सेक्टर में, टीचिंग सर्विस में। ये इसके टीचर्स हैं, ठीक है। ये जो टीचर्स हैं सुबह होता है, आते हैं ऑफिस में, रिकॉर्ड करते हैं, बंद करते हैं, लेक्चर अपलोड करते हैं, घर चले जाते हैं। ये इनका काम है बस। इसके अलावा ये लोग ऑफिस में कुछ नहीं करते। तो एक दिन ना अपने राहुल सर, ये अपने फाउंडर JR Tutorials के, अभी जो फाउंडर है राहुल सर अपने, ये क्या बोलते हैं ना यार, मुझे ना अपने टीचर्स लोग को ऐसा देखकर अच्छा नहीं लग रहा है यार, ये घर से इनकी खुद की स्कूटी पे आते हैं, है ना, खुद की बाइक्स पे आते हैं। एक काम करता हूँ, राहुल सर पता है क्या बोलते हैं, मैं इनको लेने के लिए गाड़ी भेजूंगा, तुम चल के मत आओ, मैं तुम्हें लेने के लिए गाड़ी भेजूंगा, फुल मर्सिडीज बेंज हमारे लिए हमको लेने आती है, हाँ अवंती डीसी में बैठ के आता हूँ मैं, कभी कभी तो फरारी भी आ जाती है। तो राहुल सर क्या करते हैं ना, हमें लेने के लिए pickup and drop service के लिए हमें दोस्तों कार भेजते हैं, ठीक है, बाइक भी भेजते हैं ना तो हायाबुसा भेजते हैं, कावासाकी पे आता हूँ मैं निंजा, ठीक है। मतलब हमारे सर हमें ड्रॉप एंड पिकअप वाली सर्विस स्टार्ट कर दी है अभी, हम लोग को देखकर कि यार बेचारा गौरव सर देखो ना स्कूटी पे आता है, है ना, एक्टिवा है उसकी, तो तू टेंशन ना ले भाई, तेरे को मैं कावासाकी निंजा भेजता हूँ लेने को, ठीक है, हायाबुसा आएगी तेरे को टेंशन, घर पे बैठ तू, है ना। तो ये वाला पिकअप एंड ड्रॉप सर्विस। लेकिन दोस्तों राहुल सर बोलते हैं यार मेरे पास इतना लोग नहीं है, मेरे पास तो सिर्फ टीचर्स है और टीचर्स के अलावा मेरे पास कुछ नहीं है। तो राहुल सर पता है अब क्या करेंगे, राहुल सर किसी और कंपनी के पास या किसी और लोगों के पास जाएंगे जो ये कार की सर्विस प्रोवाइड करता है, जिसके पास कावासाकी निंजा बाइक है, बाइक कावासाकी निंजा हायाबुसा, ठीक है। तो ये राहुल सर क्या करेंगे अभी, इनके पास देखो यार राहुल सर के पास क्या क्या सर्विस देने को है हमें, इनके पास सिर्फ एक ऑफिस है। लेकिन अब राहुल सर सोचते हैं नहीं यार मैं मेरे टीचर्स के लिए कुछ करना चाहता हूँ, pickup and drop service, वो जब यहाँ आएंगे तो मैं उनको खाना खिलाऊंगा, बिना खाना खिलाए भेजूंगा ही नहीं। तो ये सब क्या है दोस्तों, ये सब राहुल सर कैसे करेंगे? राहुल सर को एक बाइक खरीदनी पड़ेगी, नई कार खरीदनी पड़ेगी, एक पूरी कैटस की टीम खरीदनी पड़ेगी, तो महंगा पड़ जाएगा, एक्सपेंसिव हो जाएगा ना यार। राहुल सर को खुद से खरीदना पड़ेगा ये सब चीजें। अरे वो बाइक दस पंद्रह लाख की आती है। अब राहुल सर बोलेंगे नहीं यार इतने पैसे तो मेरे पास है ही नहीं, है ना, इतनी तो टीचर की सैलरी नहीं है, तो मैं इसको इतना आ, नहीं खरीद नहीं सकता, अब क्या करूं? तो राहुल सर पता क्या बोलते हैं, एक काम करता हूँ, एक काम करता हूँ, जो ये कैब की सर्विस में ऑलरेडी इन्वॉल्व है ना, इसको बोलूंगा कि तू मेरे टीचर्स को जाके ले आना और उनको ड्रॉप कर देना, ठीक है। यहाँ पे राहुल सर बोलते हैं ये कैब सर्विस, ये कैब वाला समझो, ये जैसे JR Tutorials है ना, तो ये है अपना, क्या नाम रखो इसका, गोल्डी कार वाला।
तो गोल्डी कार वाला एक बिजनेस शॉप है, इस बिजनेस का काम है ये कार एंड बाइक्स रेंट पे देता है गोल्डी कार वाला, ठीक है। तो राहुल सर बोलते हैं गोल्डी कार वाला को, क्या तू तेरी सर्विस मेरी कंपनी को प्रोवाइड करेगा? मेरी कंपनी अपने सर्विस तेरे को आउटसोर्स करना चाहती है, मेरी कंपनी में हमें टीचर्स लोग को ड्रॉप एंड पिकअप की सर्विस देनी है, लेकिन मेरे पास तो ये सर्विस नहीं है, ना ही मेरे पास इतने पैसे कि मैं नई कार खरीद लूं, लेकिन तू ऑलरेडी गोल्डी कार वाले, तू तो ऑलरेडी उस बिजनेस में इन्वॉल्व है ना, एक काम करना, सुबह आठ बजे तुझे गौरव सर को लेने जाना है, दस बजे उनको ड्रॉप करना है, ग्यारह बजे तुझे और किसी को लेने जाना है, उनको ड्रॉप करना है। ऐसे ऐसे करके गोल्डी कार वालों को मैंने पूरा प्लान बताया। गोल्डी कार वाला ने बोला एक महीने का दस करोड़ रुपए लूंगा, देना है तो दे, नहीं तो सॉरी सर। तो राहुल सर ने बोला ठीक है चलेगा, डन करते, पैसे की तो कमी नहीं राहुल सर के पास, तो बस वही फिर हो गया ट्रांजेक्शन। अब दोस्तों भले ही हमें कार JR Tutorials की तरफ से आ रही है, जब हमें, मैं जब घर पे बैठूंगा कार तो मुझे JR Tutorials वाला ही भेजेगा ना, लेकिन JR Tutorials को सर्विस कौन प्रोवाइड कर रहा है? गोल्डी कार वाला। गोल्डी कार वाला एक अलग बिजनेस है, JR Tutorials एक अलग बिजनेस है। लेकिन JR Tutorials को दोस्तों कार की सर्विस चाहिए थी, इसके लिए JR Tutorials वालों ने वो सर्विस को आउटसोर्स किया, उस इंसान से लिया जो उस काम में एक्सपर्ट है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं आउटसोर्सिंग की पूरी सर्विस, इसको बोलते हैं आउटसोर्सिंग। स्टिल कोई डाउट है प्लीज एक बार वापस देखो, स्टिल कोई डाउट आ रहा है इंस्टा पे आपको मुझे कांटेक्ट करना पड़ेगा, गोल्डी मुंद्रा अंडरस्कोर, क्योंकि फिर मैं वहां पे ही आपको एक बार वापस वॉइस के थ्रू समझा पाऊँ, ठीक है। एक बार इस पूरे एग्जाम्पल का समरी दे देता हूं और उसके बाद आगे बढ़ते हैं। देखो अभी नहीं समझा कोई बात नहीं, अभी समरी में बताऊंगा, एक मिनट के अंदर सब समझ आ जाएगा पक्का। फोकस यहाँ पे, मजा आया एग्जाम्पल में, मजा तो आया, लेकिन I hope आपको समझ में आया। मेन वो है ना, आपको समझ में आना चाहिए। कमेंट सेक्शन में लिखना कितने बच्चों को एक बारी में समझ आ गया, और अभी जो मैं समझाऊंगा ना ये तो फुल फायर समझाऊंगा, टेंशन ना लो। चलो इंस्टेंट एग्जांपल था भाई जो भी था, इसके लिए शायद आपको एक बारी में नहीं समझ आया हो, कोई दिक्कत नहीं। JR Tutorials एक education sector company, Goldy car वाला एक गराज बाजू में भाई मेरे, ठीक है, एक गराज। JR Tutorials का फाउंडर कौन? राहुल सर। राहुल सर के पास क्या है, बहुत सारे एम्प्लॉइज, एम्प्लॉइज है वो टीचिंग सर्विस प्रोवाइड करते हैं, ये सारे टीचर्स, ठीक है। अब राहुल सर देखते हैं कि यार ये टीचर्स यार कोई स्कूटी पे आ रहा है, कोई चल चल के आ रहा है, कोई ऑटो पकड़ के आ रहा है, रुको यार तुम तुम रुको यार भाई मैं करता हूँ जुगाड़। तो राहुल सर ने बोला मुझे तुम्हारे घर पे ना कार लेने आएगी, तुम टेंशन ना लो। तो राहुल सर ने सोचा कि यार अब मुझे इनको ड्रॉप एंड पिकअप की सर्विस देनी है, अब ड्रॉप एंड पिकअप के लिए मेरे पास इतना पैसे नहीं है, लाइक मैं एक मर्सिडीज बेंज खरीदूं, हाँ तो जो आज उसको पिक करना है, कल फरारी खरीदूं, नहीं नहीं इतना पैसा ही नहीं है, ऑल्टो भी नहीं है भाई, कहाँ से लूंगा, क्या करूंगा मैं उस ऑल्टो का। एक काम करता हूँ, राहुल सर सोचते किसी ऐसे इंसान को पकड़ता हूँ जो उस बिजनेस में एस्टेब्लिश्ड है और उसको बोलूंगा तू मेरे बिहाफ में काम कर, तू JR Tutorials के बिहाफ में काम कर, समझे।
तो राहुल सर गए गोल्डी कार वाला के पास, जिसका एक गराज था, इसको बोला कि भाई देख अपना ये बिजनेस प्लान है, ये उसका रहा कॉन्ट्रैक्ट की डॉक्यूमेंट्स, ये सारे डॉक्यूमेंट्स, ठीक है, डॉक्यूमेंट्स दिखाएंगे, उसमें लिखा रहेगा सारे टर्म्स एंड कंडीशंस। और जब गोल्डी कार वाला इस चीज को एक्सेप्ट कर लेगा तो ऐसा बोल दिया जाएगा कि JR Tutorials ने अपने पिकअप एंड ड्रॉप की सर्विस को आउटसोर्स कर दिया। किसको आउटसोर्स किया? गोल्डी कार वाला को। मतलब JR Tutorials के नाम पे ही हो रहा है, लेकिन JR Tutorials भी किसी और से ले रही है, और JR Tutorials किसी और से मतलब किससे ले रही है, तो वो है दोस्तों गोल्डी कार वाला से। समझ में आया? I hope अभी समझ में आया होगा। बहुत इजी टॉपिक है, आप ऐसे समझो। अब आपके दिमाग में एक और ख्याल आया होगा कि सर एक बात बताओ, राहुल सर ने खुद की कार क्यों नहीं खरीदी? दोस्त मेरे एक बात बता मुझे, आप एक कार खरीदने के लिए सर हमें जब पिकअप एंड ड्रॉप भेजेंगे तो एक अच्छी कार लेंगे, ऐसा तो नहीं है ना कि टीचर का स्टेटस मेंटेन होना चाहिए ना भाई, JR Tutorials के टीचर हैं हम, तो स्टेटस मेंटेन होना चाहिए ना, तो अच्छी कार आएगी कि नहीं आएगी? क्या फरारी? फरारी तो एक्सपेक्ट करता हूं मैं सर से, नहीं नहीं चांस ही नहीं भाई, मारुति क्या है मारुति, फरारी चाहिए भाई, मैं फरारी में बैठता हूँ। सर बच्चे बोलेंगे हाँ हाँ ठीक है भाई, कल ही देखा था तेरे को साइकिल पे, हाँ तुम ऐसा लीक मत करो ना, तुम लोग मेरे को किस पे देख रहे हो। एक बच्चा कह रहा है सर कल ही देखा था आपको रोड पे चल रहे थे आप, अरे भाई चुप रहे ना, प्लान लीक नहीं करना अपने को। मैं बैठता हूँ सिर्फ फरारी में हूँ या लैम्बोर्गिनी में हूँ, मैक्स टू मैक्स में किसमें बैठ सकता हूँ पता है? Mustang, Mustang GT max to max, मतलब इससे बस वही मेरा आखिरी है भाई। बच्चे कह रहे सर वो तो मेरा पहला है, ठीक है भाई यहाँ देख लो अभी चलो। अब लेकिन समझो ना यार, समझो एक ऑल्टो कार लेने को भी कितना खर्चा होता होगा, ऐसी तो है नहीं ना कि वो कार आप ऐसी खरीद लोगे, है ना, वो भी तीन चार लाख की तो है ही वो भी। फिर उसमें दोस्तों पेट्रोल डीजल के एक्सपेंसेस, सीएनजी पे लोगे उसके एक्सपेंसेस, एक्सपेंसेस तो है ही। उसके बाद आप उसमें एक ड्राइवर हायर करोगे, उसको अलग उसकी देखोगे कि भाई सही से काम कर रहा है कि नहीं, पता चला ड्राइवर फुर ऐसा फुटपाथ पे लोगों को उड़ा रहा है, समझ रहे हो क्या बोल रहा हूँ? तो यहाँ पे राहुल सर क्या सोचते ना यार, मैं एक बिजनेस में राहुल सर पता है क्या सोचेंगे, मेरा काम है भाई टीचिंग करवाना, मैं तो बस अपने टीचर्स का भला सोच रहा हूँ, मेरा मेन फोकस क्या है टीचिंग, मेरा कोर एरिया क्या है टीचिंग, नॉन कोर एरिया क्या है ये सब टीचर्स को लाना, उनको वापस भगाना, फिर उनको खाना खिलाना, ये नॉन कोर एरिया है। मेरा कोर एरिया क्या है, मेरा कोर एरिया है टीचिंग, टीचिंग पे खर्चा लगेगा मैं करूंगा, नॉन कोर एरिया है, नॉन कोर एरिया पे खर्चा लगेगा तो मैं चार बार सोचूंगा, बिजनेस ऐसे चलता है। और जो नॉन कोर एरिया पे चार बार खर्चा लगने पे अगर मुझे सोचना पड़ जाए तो वो खर्चा बचाओ और वो काम किसी और को दो, तभी तो यार बिजनेस बढ़ेंगे बाकियों के भी। देखो ना यार गोल्डी कार वाला को भी तो एक ऑर्डर मिल गया बड़ा सा, इसको बोलते हैं आउटसोर्सिंग, ठीक है।
चलिए यहाँ पे company can make a formal agreement. Company क्या करती है ना, एग्रीमेंट बनाती है सेकंड पर्सन के साथ जो सर्विस प्रोवाइड कर रहा है। जैसे गोल्डी कार वाला मुझे सर्विस दे रहा था तो मैंने उसके साथ एक एग्रीमेंट बनाया, उसमें सब कुछ लिख दूंगा, टर्म्स एंड कंडीशंस, देख भाई ऐसा ऐसा तुझे काम करना है, अगर तू नहीं कर पाता तो इतना तुझको डैमेज देना पड़ेगा। Company can focus on its core activity. यार अपने कोर एक्टिविटी क्या थी? टीचिंग की। राहुल सर को नॉन कोर एक्टिविटी भी हमें प्रोवाइड करनी थी। कोर एक्टिविटी यानी कि आपके बिजनेस का मेन ऑब्जेक्टिव। JR Tutorials का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? टीचिंग सर्विस प्रोवाइड करना, टीचर्स को पिकअप करना, ड्रॉप करना, उनको खाना खिला के घर भेजना। ये क्या JR Tutorials का काम है? ये क्या इनका बिजनेस है? नहीं ना, ये तो इनकी नॉन कोर एक्टिविटी है, ये तो एज अ गेस्चर करना चाहते हैं, ठीक है, समझ में आ रहा है। चलो बेनिफिट क्या है, अगर आप आउटसोर्सिंग कराते हो तो इसके बेनिफिट्स क्या है? Reduce its own cost. Rahul sir के जेब से ना कहां 10 लाख की इन्वेस्टमेंट, लेकिन अब वही गोल्डी कार वालों को वो प्रोवाइड कर देंगे एग्रीमेंट, सॉरी <coughs> वही एग्रीमेंट वो गोल्डी कार वालों को प्रोवाइड कर देंगे। गोल्डी कार वाला महीने का शायद पचास हजार चार्ज करेगा, तीस हजार चार्ज करेगा, उससे ज्यादा तो कितना ही कर लेगा। लेकिन एक बारी में राहुल सर के दस लाख लग रहे थे, समझ रहे हो, इन्वेस्टमेंट का गैप आ गया कि नहीं। इसके लिए रिड्यूस रिड्यूस इट्स कॉस्ट, ठीक है। Focus more on core area. सोचो ना यार राहुल सर, अब मुझे एक, ऐसे ही आपको एग्जांपल दूंगा, एक मस्त सा एग्जांपल दिमाग में आया है। जस्ट इमेजिन राहुल सर अपने टीचर्स को ले जाने लाने के लिए खुद जा रहे हैं। अरे भाई खुद कार निकालता हूँ, ड्राइवर को कौन हायर करेगा? ड्राइवर को भी हायर करने के लिए उस पर भी सैलरी जाएगी ना, पैसे वेस्ट हो जाएंगे। राहुल सर खुद गाड़ी निकालते हैं, हाँ गौरव सर आ जाओ आपको लेने वाले, हाँ सर आ जाओ आ जाओ। अगर ऐसा करेंगे तो राहुल सर अपने कोर एक्टिविटी पे ध्यान कब देंगे? कोर एक्टिविटी क्या है? टीचिंग। समझ में आया? नॉन कोर एक्टिविटीज है ये सब। तो नॉन कोर एक्टिविटीज पे खर्चा करने से पहले चार बार सोचता है एक बिजनेसमैन, एक एंटरप्रेन्योर। लेकिन लेकिन जब आप बिजनेस करते हो तो आपको दोस्तों नॉन कोर एक्टिविटीज का ख्याल रखना होता है, लेकिन आपको कोर एक्टिविटीज पर आप बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते। जैसे एक और एग्जांपल, फुल एग्जांपल के साथ ही चल रहे हैं आज हम। जैसे दोस्तों अपने ये JR College का अभी एक कोर एक्सपेंस बताओ आप, कोर एक्सपेंस क्या है? बच्चा कह रहा है सर एक तो आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल वो जरूरी है, अगर आप वो दोगे तो ये बोर्ड चलेगा। कभी बाय एनी चांस इस बोर्ड को कुछ हो जाता है ना, लेक्चर रुक जाएंगे भाई, समझ में आ रहा है? तो ये बोर्ड कितना इंपॉर्टेंट है, तो ये मेरा कोर एक्सपेंस है। मैं इधर खर्चा करने के लिए एक बार भी नहीं सोचूंगा, लेकिन मेरे को दूसरे सर को पिक करना है, घर से वापस ड्रॉप करना है, उनको खाना खिला के भेजना है, इस पे मैं सोच सकता हूं। ये मेरा नॉन कोर है, समझ में आया? चलो आगे बढ़ते हैं, ज्यादा समय नहीं लगेगा। अभी आपने एक बार आउटसोर्सिंग समझ लिया ना, बस अब मैक्सिमम फाइव मिनट्स में भगा दूंगा आप सभी को।
चलो एडवांटेजेस ऑफ आउटसोर्सिंग, अब समझते हैं कि एडवांटेजेस के फायदा क्या है आउटसोर्सिंग करने का। देखो भाई क्या है, ओवरऑल कॉस्ट एडवांटेज, आपका खर्चा बचेगा दोस्तों। जो काम आप महीने का चालीस हजार में कर सकते थे, अगर वही आप खुद सब ओन करते, सब परचेस करते, तो शायद वो आपको महीने की कॉस्टिंग सिक्सटी थाउजेंड, सेवेंटी थाउजेंड तक पड़ जाती। तो तीस हजार बच गए कि नहीं बच गए, फायदा हुआ ना। चलो फिर क्या, stimulates entrepreneurship, employment and expert. अपने केस में JR Tutorials में सोचो अगर राहुल सर कार चलाते और क्या पता उनको इतना अच्छे से नहीं आता, उन्होंने किसी को फुटपाथ पे उड़ा दिया तो भाई दिक्कत हो जाएगी ना। लेकिन गोल्डी कार वाला, उसका तो धंधा ही, उसका तो बिजनेस ही दोस्तों कार गराज का था, तो हम उस पर थोड़ा सा भरोसा कर सकते हैं ना कि वो हमें घर पे अच्छे से पहुंचाएगा, वापस घर पे वापस ले आएगा। कर सकते हैं कि नहीं कर सकते भरोसा? कर सकते। तो बस यही है। गोल्डी इस केस में क्या हो गया, एक्सपर्ट, वो कार चलाने में एक्सपर्ट है, ठीक है, फुटपाथ पे लोगों को नहीं उड़ाता। तो ये क्या है, employment and expert. Rahul sir ने अपने काम के लिए किसी एक्सपर्ट को हायर किया, ये होता है आउटसोर्सिंग का फायदा। लो मैन पावर कॉस्ट, सोचो ना यार राहुल सर को अगर उन्हें हमें पिकअप एंड ड्रॉप की सर्विस देनी पड़ती तो पहले उनको एक कार खरीदनी पड़ती और मिनिमम एक से दो ड्राइवर तो रखना पड़ता ना। राहुल सर के पास थोड़ी ना टाइम है कार चलाने के लिए, वो तो लेक्चर बनाएंगे ना भाई, वो तो बाकी चीजों का ध्यान रखेंगे। लेकिन मैन पावर का कॉस्ट भी बढ़ जाएगा। राहुल सर को दो ड्राइवर अगर वो रखेंगे तो और दो ड्राइवर की हर महीने की सैलरी गई अलग। इससे अच्छा किसी और को ये काम थमा दो, इसको आउटसोर्सिंग बोलते हैं। Access to high quality service and expert, अरे है ना अपना गोल्डी, गोल्डी कार वाला देगा वो अच्छा एक्सपर्ट सर्विस। अरे उस चीज का, जैसे दोस्तों JR Tutorials का कोर बिजनेस एक्टिविटी टीचिंग है, वैसे ही गोल्डी कार वाला का कोर एक्टिविटी है कार की देखभाल करना। अगर आपको ड्राइवर चाहिए तो गोल्डी कार वाले के पास आओ, ठीक है, कार की सर्विसिंग करानी है, मेंटेनेंस करानी है, गोल्डी कार वाला। क्या बोल रहा हूं मैं, ये समझ में आया? क्वालिटी ऑफ सर्विस कौन अच्छा देगा? गोल्डी कार वाला। अगर खुद सर थोड़ा कम देंगे क्योंकि उनका कोर काम क्या है, टीचिंग करना। More focus on core area, जैसे कि टीचर्स को लाना, उनको छोड़ना, अब ये काम हमारा नहीं है JR Tutorials का, ये काम किसी और डिपार्टमेंट का है, वो डिपार्टमेंट देखता रहेगा, हमारा काम उनसे बस टीचिंग करवाना है। दोस्तों ये एडवांटेजेस आपको एग्जाम में एज इट इज लिखना है। I am very sorry but आपको ये हेड पॉइंट्स में आप कोई भी गड़बड़ नहीं कर सकते। आठ हेड पॉइंट्स हैं, मिनिमम सिक्स आपको एग्जाम में लिखना है। ये क्वेश्चन एग्जाम में चार से चार तो नहीं, पांच मार्क का ही आता है, एट मार्क के इसमें तो नहीं आएगा, आई होप नहीं आए, और अगर आ जाता है ना तो नाचना पहले, तो फुल भांगड़ा करना बेंच पे बैठे बैठे, क्योंकि इतना इजी क्वेश्चन नहीं आता। ये इजी है भाई, ठीक है। चलो फिर क्या, इन्वेस्टमेंट रिक्वायरमेंट आर रिड्यूस. कहाँ सर को एक कार खरीदनी पड़ती, ड्राइवर को अपने एम्प्लॉयमेंट में रखना पड़ता, यही काम सर ने किसी और को असाइन कर दिया, इसको आउटसोर्सिंग बोलते हैं। Increased efficiency and productivity. Efficiency क्यों बढ़ी? क्योंकि ये काम अब कोई एक्सपर्ट संभाल रहा है, इसके लिए एफिशिएंसी बढ़ गई।
नॉलेज शेयरिंग, सोचो ना यार, कभी राहुल सर और वो गोल्डी कार वाला का फाउंडर, गोल्डी कार वाला का फाउंडर, JR Tutorials का फाउंडर, दोनों साथ में बैठ के चाय पी रहे हैं और सर टीचिंग का सर्विस कैसा चल रहा है आपका? तो राहुल सर बताएंगे अरे बहुत अच्छा चल रहा है। फिर वो मुझे पूछेंगे आपको कार कितने में पड़ती है, कहाँ से पड़ती है। तो क्या हो रहा है, एक ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री टीचिंग इंडस्ट्री से बातचीत हो रही है इनकी, समझ में आ रहा है? तो नॉलेज शेयरिंग हो रहा है कि नहीं, कहीं ना कहीं समझ में आ रहा है? तो इस तरह से नॉलेज शेयरिंग होती है जब एक बिजनेसमैन दूसरे बिजनेसमैन एक साथ एक बिजनेस को चलाने के लिए मदद करते हैं ना, तो उसमें ये बेनिफिट्स होते हैं बहुत सारे। अब दोस्तों ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ बेनिफिट्स ही है, कुछ नुकसान भी है और डिसएडवांटेजेस पे चलते हैं, ठीक है। और एक बार थोड़ी सांस लेने दो यार। डिसएडवांटेजेस का स्क्रीनशॉट ले लो, एडवांटेजेस का भी ले लो भाई, ये वैसे आपके शायद टेक्स्ट में है। एज इट इज लिखना है, एज इट इज लिखना है, आपके पास कोई ऑप्शन नहीं। जैसे ये पांच है ना डिसएडवांटेजेस, एज इट इज चाहिए, एज इट इज, रट्टा मारो, जो करना है करो, समझ लिया ना, समझ लिया, अभी आपको समझ में आ गया सब, रट्टा मारो। मुझे एक बात बताओ, यहाँ पे एक ऐसा कोई भी पॉइंट नहीं होगा जो आपको ना समझ नहीं आया होगा, सही बोला कि नहीं? मेन टास्क है इसको याद करके लिखना, मेन टास्क है। चलो आगे, डिसएडवांटेजेस क्या है भाई, नुकसान भी बता दो, वो सब फायदा ही होगा क्या? हे, आगे लैक ऑफ कस्टमर फोकस, दोस्तों वही है लैक ऑफ कस्टमर का फोकस। अगर आप आउटसोर्सिंग पे कराते हो ना, तो आप पे दोस्तों कस्टमर से फोकस हट जाता है। जैसे मैं बताता हूं, जैसे राहुल सर टीचिंग कर रहे थे पहले, हमारा मेन फोकस क्या था? टीचिंग सर्विस प्रोवाइड करना, बच्चों को लेक्चर प्रोवाइड करना, हमारे बच्चे जो है ये कस्टमर्स थे। भाई अब क्या हो गया, अब राहुल सर टीचर्स को पिकअप एंड ड्रॉप में लग गए, वो खुद नहीं लगे, लेकिन वो देखेंगे ना कि टीचर्स आ रहे हैं क्या सही से, जा रहे हैं क्या सही से, किसी को रास्ते में लग तो नहीं गई, है ना। अगर समझो राहुल सर के ड्राइवर ने किसी को उड़ा दिया, अब उस पर केस चलेगा, ठीक है, फुटपाथ पर जा रहे थे उड़ा दिया, उस पर केस चल रहा है, तो केस को संभालने के लिए एक्सपेंस लगेगा ना भाई, लॉयर की फी होती है एडवोकेट की, फ्री में तो काम नहीं करेगा, तो उसके खर्चे अलग। तो राहुल सर क्या कर रहे हैं यहाँ पे, लैक ऑफ कस्टमर फोकस। भाई आपको ये नहीं देखना टीचर्स लोग के साथ क्या चल रहा है, वो आ जाएंगे अपना पढ़ा के चले जाएंगे, आप अपना ये देखो टीचिंग सर्विस कैसी प्रोवाइड हो रही है, समझ में आया? इसके लिए कहते हैं लैक ऑफ कस्टमर फोकस। जरा कस्टमर पे ध्यान देना भाई, वो बिजनेस अपना कर लेंगे, उनको छोड़ दे अपने हाल पे, वो लेके आएगा उसको, वो छोड़ के आएगा उसको, उसका काम है वो ध्यान रखेगा। आप आपका काम क्या है, टीचिंग की ध्यान रखना, आप टीचिंग का ध्यान रखिए। ये फायदा होता है आउटसोर्सिंग का, पर ये नुकसान भी है कि कस्टमर से फोकस हट जाता है। आप देखते हो अब वो जो दूसरा बिजनेसमैन आपके साथ जुड़ा है, देखो ना यार, पहले तो सिर्फ और सिर्फ बिजनेस में राहुल सर थे, पर अब बिजनेस में गोल्डी कार वाला भी है, तो राहुल सर को कहीं ना कहीं थोड़ा सा डर लगेगा ना, यार ये गोल्डी कार वाला मेरे साथ फ्रॉड के लिए तो नहीं आया ना बिजनेस में। वो आप उसको बिजनेस का पार्टनर नहीं बना रहे हो, लेकिन आपके बिजनेस में उसका भी एक रोल है, और वो है ड्रॉप एंड पिकअप वाली सर्विस। आपका नॉन कोर एरिया में उसका भी हाथ है, कहीं ना कहीं तो उसका भी इन्वॉल्वमेंट होगा ना बिजनेस में। तो एक कस्टमर से फोकस हटके एक टेंशन आ जाता है यार, एक स्ट्रेस आ जाता है बिजनेस में, अरे यार पहले इतने टाइम तक तो मैं अकेला था, पर अब ये गोल्डी कार वाला भी है, पता नहीं ये कुछ धोखा ना दे बस मेरे साथ। ये एक थॉट उनको रोज सताएगा, ठीक है। तभी एग्रीमेंट बनते हैं, और एग्रीमेंट एकदम हाई क्वालिटी वाले बनते हैं कि कुछ हो जाए तो हम इस पर लीगल एक्शन ले पाए। मैं हाँ मैं ये भी बता रहा था कि भाई एक एडवोकेट और लॉयर एलएलबी, मुझे एलएलबी इतना पसंद है ना यार, मतलब पता नहीं यार बहुत पसंद है। मैं तो बोलता हूँ भाई कोई ट्वेल्थ में किसका ट्वेल्थ हो जाता है और मुझे कोई पूछता है कि सर आपका फेवरेट कॉम्बो क्या है डिग्रीज का, तो मैं पता है क्या बोलूँगा, पहले तो फाइव इयर्स वाला एलएलबी करना, फाइव इयर्स वाला एलएलबी, सीईटी दो, महाराष्ट्र के टॉप कॉलेज को टारगेट करो, बहुत कम फीस है, एडमिशन मिल जाएगा पाँच साल, और उस फाइव इयर्स में आपको ट्रेनिंग इंटर्नशिप करनी है किसी लॉयर के अंडर, किसी एडवोकेट के अंडर, और साथ ही साथ सीएस के लिए प्रिपेयर करना है, कंपनी सेक्रेटरी, ठीक है। मैं क्या बता रहा हूँ, तुम्हारा जो पैकेज, ठीक है चलो मेरा काम है बताना, अब आपको इंटरेस्ट होगा तो इस पर सर्च करना, पहले एग्जाम पे फोकस दे लेते हैं। Threat to security and and confidentiality, जैसा अभी हमने बताया कि गोल्डी कार वाला का भी अब बिजनेस में इन्वॉल्वमेंट है, तो गोल्डी कार वाला क्या पता हमारे बिजनेस ट्रिक्स टिप्स किसी और एजुकेशन सेक्टर वाली कंपनी को जाकर बताता होगा, बताता होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा ना, ठीक है। फिर क्या dissatisfactory services, ethical issues, ethical issues वही है मतलब कि यार लीगल टेंशन होता है, लीगल स्ट्रेस होता है, लीगल डिस्ट्रेस होता है एक्चुअली, और कि मतलब यार ये कुछ गड़बड़ ना कर दे, एथिकली काम करे, अनएथिकली काम ना करे। गोल्डी कार वाले को हमने अपने बिजनेस का एक पार्ट बनाया है, हमने अपने बिजनेस का पार्ट उसको आउटसोर्स किया है। I hope Goldy car वाला एक मेहनत के साथ काम करे, आना वो कार चलाना इसका मतलब ये नहीं धूम मचा ले, जो भी आया रास्ते में उड़ा दे, आना ऐसा नहीं, रूल्स को फॉलो करके जाए, फाइन वगैरह ना पड़े हम पे, वैसा काम करे। तो एक स्ट्रेस होता है अलग सा जब आप अपने बिजनेस के डिपार्टमेंट को किसी और को आउटसोर्स करते हो, ये इसका एक disadvantage. Other misunderstanding of contracts, agreement में आपने गलतियां कर दी, एग्रीमेंट गलत बन गया ना भाई, तो आपकी बैंड बजा देगा। तो आउटसोर्सिंग पे जब एग्रीमेंट बनता है ना, खर्चा किया जाता है एग्रीमेंट पे, दो चार लॉयर से बनवाया जाता है, मतलब पहले एक लॉयर ड्राफ्ट करता है, सेकंड लॉयर उस पर छानबीन करता है, रिसर्च करता है, थर्ड लॉयर उस पर देखता है हाँ भाई सब कुछ सही है ना। उसके बाद भी अगर वो श्योर नहीं होता ना, वो एक आध बार और घुमा देता है किसी लॉयर्स पे। आउटसोर्सिंग एग्रीमेंट इतना मुश्किल है बनाना भी और इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, पैसा मिलता है भाई जोरदार। चलो फिर क्या, लैक ऑफ कम्युनिकेशन, सीधी बात है। गोल्डी कार वाला का काम क्या था, पिकअप एंड ड्रॉप, चलते चलता बंद। राहुल सर क्या उसको पूछेंगे क्या कैसा चल रहा है भाई तेरा सब घर में मस्त एकदम मस्त, गोल्डी कार वाला का बिजनेस कैसा चल रहा है? नहीं ना, राहुल सर को क्या लेना देना भाई, तू मेरे टीचर को यहाँ पे लाके दे, उनको घर अच्छे से पहुंचा, मेरा यही काम है। समझ में आया? बाकी हमें कुछ मगजमारी नहीं चाहिए। Poor quality and delayed services, Goldie car वाला को मुझे हर बार उसका ध्यान रखना पड़ेगा कि वो टीचर्स को सही से लेके आ रहा है या नहीं लेके आ रहा है। कहीं ना कहीं तो मेरा फोकस उस पर जाएगा, टीचिंग। सोचो ना राहुल सर यहाँ पे लेक्चर बना रहे हैं, हेलो दोस्तों, और फिर दिमाग में ख्याल आता है कि अरे यार गोल्डी सर को मैंने बोला था, क्या वो आए होंगे अच्छे से, रुको यार एक बार लेक्चर पॉज करता हूँ और उनको कॉल करके आता हूँ कि वो सही से पहुंचे या नहीं पहुंचे। ये एक थॉट हमेशा उनके माइंड में रहेगा, क्योंकि अब उनने नॉन कोर एक्टिविटी भी स्टार्ट कर दी है। चलो, और दोस्तों इसके साथ अपना ये लेक्चर यहाँ पे कंप्लीट होता है। लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि बच्चों को ना ये टॉपिक का एक और एग्जाम्पल दिया जाए, मुझे ना वो सेटिस्फेक्शन मिलना चाहिए खुद से भी कि मजा आया आज लेक्चर में। तो एक एग्जाम्पल देता हूँ और एक मस्त सा एग्जाम्पल दूंगा और ये आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलो, कल ही मेरे एक बच्चे से बात हुई, मेरा दोस्त वो रहता है नाला सुपारा में, ठीक है, पास ही है अपने। अब कैसा है भाई, ये वेस्टर्न साइड पे, वेस्टर्न मुंबई, ठीक है। अब मैं क्या बता रहा हूँ, किसी को नहीं पता हो तो, तो नाला सोपारा में दोस्तों एक जगह है अपना, एक मॉल है, कैपिटल मॉल, बढ़िया मॉल लगता है भाई एकदम, ठीक है। तो ये है अपना कैपिटल मॉल, और बाकी जो लोग जिधर भी रहते होंगे सब इन्फिनिटी वगैरह जो भी साइड रहते हो आप, वो आप ऐसा समझ लेना, ठीक है। इन ऑर्बिट वगैरह जो भी आप, जो भी आपका फेवरेट मॉल है, डीमार्ट है भाई अपना, ठीक है, डीमार्ट है, डीमार्ट तो और जगह आई होप। चलो अब अब जब ये कोई भी मॉल में घुसते हो तो आपको एंट्रेंस पे ही रोक दिया जाता है कि भाई रुक, अंदर जाने से पहले, अंदर जाना है तेरे को जा, कोई बात नहीं, अपनी सिक्योरिटी चेक करवा। यहाँ पे एक हमारे गार्ड अंकल रहते हैं, सिक्योरिटी गार्ड्स रहते कि नहीं, मेन सेक्शन के लिए अलग, वुमेन सेक्शन के लिए अलग, ठीक है। और ये गेट है मॉल का, इसमें जाने से पहले आपको अपनी चेकिंग करानी होती है। फिर ये मेल इधर जाता है, फीमेल इधर जाता है। अब ज़्यादातर क्या होता है ना, मॉल्स एक बिजनेस है, ठीक है, इनने मॉल खोला, सिक्योरिटी की सर्विस ये किसी को आउटसोर्स कर देते हैं। समझ में आया मैं क्या बोलना चाह रहा हूं अभी? मॉल वाले ने क्या किया, एंट्रेंस की सिक्योरिटी की सर्विस किसी को आउटसोर्स कर दी। दोस्तों मैंने बहुत बड़ा वर्ड बोला है, अगर आपको आउटसोर्सिंग समझ में आया है तो शायद आपको ये भी समझ में आया होगा। और इस केस में आउटसोर्सिंग यानी कि मॉल वाला ये नहीं चाहता कि वो गार्ड सिक्योरिटी की सर्विस का ध्यान रखे, सिक्योरिटी की सर्विस के लिए उसने अलग से प्रोफेशनल्स को दे दिया है जो सिक्योरिटी सर्विस प्रोवाइड करने में एक्सपर्ट है। जैसे मैं एक एक्टर का नाम लूंगा दोस्तों, वो है सलमान खान, ठीक है। सलमान खान सर का इनके जो बॉडी गार्ड्स है ना, एक अलग जगह से आते हैं, एक अलग एक कंपनी है जो पता है बॉडीगार्ड बाउंसर की सर्विस प्रोवाइड करते हैं।
सिक्योरिटी वाले जो ये मॉल के जो सिक्योरिटी गार्ड्स है ना, ये भी कुछ दोस्तों ऐसे ही कंपनी से ही आते। ये कंपनियों का काम होता है जिसको भी सिक्योरिटी का सर्विस चाहिएगा इनके पास आओ, ये सारे सिक्योरिटी गार्ड्स आपके यहाँ पे पहुंचा देंगे। ये होती है आउटसोर्सिंग का एडवांटेज। मतलब जो जिस काम में एक्सपर्ट है उसको वो काम करने दो, उसको वहां पे अपॉइंट करके काम को खत्म करो। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि आउटसोर्सिंग के कुछ डिसएडवांटेजेस नहीं है, डिसएडवांटेजेस भी है जो हमने सीखा, एडवांटेजेस भी है जो थोड़े ज्यादा एडवांटेज लगते हैं, है ना। मतलब इन द एंड ऐसा लग रहा है सुन के कि आउटसोर्सिंग अच्छा है, बुरी चीज नहीं है, बिल्कुल ये बुरी चीज नहीं है। और बिजनेसेस में, बड़ी बड़ी कंपनीज में outsourcing is a very common thing, ठीक है। तो चलो दोस्तों इसी के साथ इस लेक्चर को यहाँ पे एंड करेंगे। नेक्स्ट लेक्चर में दोस्तों हम आउटसोर्सिंग को पूरी तरह से फिनिश करेंगे, ये लेसन को फिनिश करेंगे। नेक्स्ट लेक्चर में हम समझेंगे कि आउटसोर्सिंग के कितने टाइप्स होते हैं। तो पेशेंस बनाए रखिएगा, नेक्स्ट लेक्चर में मिलता हूं। नेक्स्ट लेक्चर में लेसन नंबर फिफ्थ को भी हम एंड करेंगे। दोस्तों प्लीज कमेंट सेक्शन में बताना आउटसोर्सिंग आपको समझ में आया कि नहीं। नेक्स्ट लेक्चर में मैं आउटसोर्सिंग पे दो मिनट भी वेस्ट नहीं करूंगा, सीधा इसके फर्दर पॉइंट्स पे बढ़ूंगा। तो प्लीज एक बार आउटसोर्सिंग के हैंड रिटन नोट्स एक्सपांड करो, ये नोट्स को अपने हैंड रिटन हैंड राइटिंग में बनाने हैं आपको। पढ़ाई करो, मजे करो। आप सभी से मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में।